Good morning student, welcome to my YouTube channel. आज आपकी डिमांड पर कुछ बच्चों ने मुझे बोला कि मैम प्लीज़ ELISA टेक्निक जो है वो हमें समझाइए। तो आज हम ELISA टेक्निक के बारे में पढ़ेंगे कि ELISA टेक्निक होती क्या है। सबसे पहले हम इसकी फुल फॉर्म के बारे में पढ़ लेंगे कि ELISA stands for enzyme linked immunosorbent assay. Enzyme linked immunosorbent assay जो है वो ELISA टेक्निक का फुल नेम है। अब ELISA टेक्निक एक प्रिंसिपल पर डिपेंड होती है, जिस प्रिंसिपल को बोलते हैं एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्शन। इसमें एंटीजन और एंटीबॉडी आपस में इंटरेक्ट करते हैं। इस टेक्निक की हेल्प से हम एंटीजन का यूज़ करके एंटीबॉडी का पता लगाते हैं और एंटीबॉडी का यूज़ करके एंटीजन का पता लगा सकते हैं। अब ये टेक्निक जो है 1971 में टू टीम्स के थ्रू वर्क किया गया था इस टेक्निक पे। जो फर्स्ट टीम थी वो उसमें एंगवेल और पर्लमैन थे जिन्होंने वर्क किया था, और जो सेकेंड टीम थी उसमें वेमन एंड स्केयर्स थे, उन्होंने वर्क किया था। अब इस टेक्निक में जो ये टेक्निक है, हमें पता है एचआईवी वायरस जो कि एड्स कॉजिंग वायरस है, उसकी डिटेक्शन के लिए हेल्प करता है। तो सबसे पहले इस टेक्निक के बारे में पढ़ने से पहले, डिस्कस करने से पहले मैं आपको रफली उस एचआईवी वायरस के बारे में कुछ चीज़ें बताना चाहूँगी। फिर हम पढ़ेंगे कि ELISA टेक्निक के थ्रू एचआईवी वायरस जो है वो कैसे डिटेक्ट होता है। ये एक रफली सा एचआईवी वायरस का डायग्राम है। इसमें रिट्रो वायरस प्रेजेंट होता है और रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम प्रेजेंट होता है, और इसमें एक लेयर्ड होती है जो इनको कवर करती है, जो कि ग्लाइकोप्रोटीन की बनी होती है, और इसमें एक और लेयर जो कि प्रोटीन कोटेड लेयर होती है, और उस प्रोटीन कोटेड लेयर में सेल प्रेजेंट्स होते हैं। इन सेल्स को बोलते हैं जी पी वन ट्वेंटी सेल, जो कि एक टाइप की एंटीजन होती है।
यही G P one twenty cell जो है वो प्रेजेंट होते हैं इसमें। अब ये जब एच I V virus हमारी बॉडी में सॉरी एक चीज़ बताना भूल गई कि ये जो है एंटीजन है, फिर भी हमारी बॉडी में क्या होता है कि जब भी कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म या एंटीजन हमारी बॉडी में एंटर करता है तो हमारी बॉडी में इम्यूनिटी इम्यून सिस्टम जो है उस माइक्रो ऑर्गेनिज्म के खिलाफ एंटीजन जो है एंटीबॉडी जो है वो प्रोड्यूस करती है। अब वो एंटीबॉडी जो है वो प्रोड्यूस करती है उसके खिलाफ ताकि वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म को डेड कर सके और हमें उस जो बीमारी कॉजिंग वायरस है या बैक्टीरिया है उसको क्या कर सके, डेड कर सके। तो इसमें भी एंटीजन तो प्रेजेंट है, बट इसके, इस एंटीजन के हमारी बॉडी पे जब ये एंटर करता है, हमारी बॉडी एंटीबॉडीज़ क्यों नहीं प्रोड्यूस कर सकती? क्योंकि इसके G P one twenty cell में एक लेयर प्रेजेंट होती है जिसको हम बोलते हैं नॉन एंटीजन कोटिंग लेयर, जिस वजह से एंटीबॉडी प्रोड्यूस होना बहुत ही डिफ़िकल्ट होता है। जब ये एच I V virus जो हैं हमारे हेल्पर सेल जो कुछ इस तरह से होते हैं और उसमें भी कुछ स्पेशल सेल्स जो है वो प्रेजेंट होते हैं जिसका नाम है C D four cell, C D four cell. जब ये इन हेल्पर सेल के कांटेक्ट में आते हैं और G P, G P, G P one twenty और सी डी आपस में कांटेक्ट में आते हैं तो उस टाइम पे कुछ टाइम के लिए ये लेयर्स जो हैं वो डिसअपियर हो जाती हैं और ये जो रिट्रोवायरस है इस हेल्पर सेल के अंदर जा सकता है। और अगर ये प्रोसेस बहुत ही फ्यू सेकंड के लिए होती है, जैसे ही ये रिट्रोवायरस इसके अंदर आएगा ये आपस में डिटैच हो जाएंगे, अलग हो जाएंगे, जिसके कारण से जो ये रिट्रोवायरस इसके अंदर एंटर हो जाएगा और ये प्रोसेस बहुत ही फ्यू सेकंड्स के लिए होती है। और इन फ्यू सेकंड्स में अगर ये जो हमारे एच I V virus हैं वो लिम्फोसाइट या स्टिमुलेट के कांटेक्ट में आते हैं तो एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस होती हैं, अदरवाइज़ एंटीबॉडी प्रोड्यूस होना बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्ट है। तो इसीलिए हमारे को इसकी इन ह्यूमन बीइंग में इसकी एच I V virus की डिटेक्शन करना करने के लिए एक स्पेशल टेस्ट है जिसको हम ELISA टेस्ट बोलते हैं। तो वो ELISA टेस्ट जो है अब कैसे होता है, इसको टेस्ट करने के लिए एक पॉली स्टाइरीन माइक्रो टाइटर प्लेट होती है। ये प्लेट जो होती है, कुछ इस तरह की होती है, जिसमें डिप्रेशंस प्रेजेंट होते हैं। डिप्रेशंस प्रेजेंट होते हैं। ये जो डिप्रेशन है, इसमें हम G P one twenty antigen को इंक्यूबेट करवाते हैं 24 डिग्री सेल्सियस में 30 मिनट्स के लिए और इस माइक्रो पॉलीस्टाइरीन माइक्रोटाइटर प्लेट में एंटीजन जो हैं वो अटैच कर जाते हैं, ठीक है। अब इंक्यूबेट करवा दिए इसको 24 डिग्री सेल्सियस में 30 मिनट्स। Then हम इसको नेक्स्ट स्टेप में वॉश करते हैं। वॉश करने के बाद अब हम जो भी पेशेंट होता है उसका सीरम लेते हैं, जिस सीरम में एंटीबॉडीज़ प्रेजेंट होंगी। फिर हम उनको इसी डिप्रेशन प्लेट के अंदर डाल लेंगे जहाँ पे एंटीजन हमने पहले से क्या किए थे, इंक्यूबेट किए थे। अब हम एंटीबॉडीज़ को क्या करेंगे, इंक्यूबेट करेंगे। सेम टाइमिंग रहेगा इसका भी, 24 degree Celsius 30 minute, 24 degree Celsius में 30 मिनट्स के लिए। अब ये जो एंटीबॉडीज़ हैं एंटीजन के साथ अटैच कर जाएंगी इस मिनट्स में, कुछ कर जाएंगी, कुछ फ्री रह जाएंगी, और ये होगी antigen antibodies interaction, antigen antibody interaction. फिर हम वॉशिंग करेंगे। Then हम नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, इसमें एंजाइम ऐड करेंगे और इस टेक्निक के लिए जो एंजाइम है वो होता है एल्केलाइन फॉस्फेट एंजाइम का यूज़ करेंगे। अब ये एंजाइम जब हम यूज़ करेंगे और इसको इस प्लेट के अंदर डालेंगे तो ये एंजाइम कॉम्प्लेक्स बनाएगा, एंटीजन एंटीबॉडी एंजाइम कॉम्प्लेक्स जो है वो बनाएगा, एंटीजन एंटीबॉडी एंजाइम कॉम्प्लेक्स जो है वो बन जाएगा। उसके बाद हम ये जो प्लेट है, इस प्लेट को स्पेक्ट्रो फोटोमीटर के अंदर रखेंगे। अब स्पेक्ट्रोफोटोमीटर के अंदर क्या होगा, जो वेवलेंथ हैं वो एब्जॉर्ब्ड भी होंगी और रिफ्लेक्टेड भी होंगी। जो भी वेवलेंथ है वो एब्जॉर्ब हुई होंगी, वो कलर्ड रिफ्लेक्शन जो है वो शो करेगी, जिसके थ्रू हमें पता चल जाएगा कि ये जो टेक्निक है वो उसने एचआईवी वायरस की डिटेक्शन का टेस्ट किया है कि नहीं किया है। अगर हुआ पेशेंट को एचआईवी वायरस तो वो कलर रिफ्लेक्शन देगा, अदरवाइज़ वो कलर रिफ्लेक्शन नहीं देगा। Thank you for watching my video. Please like and subscribe my channel.